हेलो एवरीवन, आज मैं आपके लिए सर्दियों के बहुत ही टेस्टी लड्डू, बहुत ताकतवर लड्डू लेके आई हूँ, जो कि हैं गोंद के लड्डू। सर दर्द, कमर दर्द, खून की कमी, थकान सब में राहत देगा ये लड्डू। तो ज़रूर एक बार इस रेसिपी को ट्राई करें। तो चलो सबसे पहले हम लेते हैं सारे इंग्रेडिएंट्स। ये चाहिए हमें, जो कि दो चम्मच मगज़ लिए हैं मैंने और दो ही चम्मच मैंने लिए हैं तिल और जायफल लिया है, इसको हम घिस कर डालेंगे थोड़ा सा। और दो चम्मच मैंने लिए हैं किशमिश, एक चम्मच लिया है मैंने खसखस, दो चम्मच के करीब अखरोट, एक कप लिया है मैंने कोकोनट कोकोनट लिया है मैंने गोला, आधा कप काजू, आधा एक कप बादाम, एक कप गुड़, आधा कप गोंद जो कि है बबूल का गोंद, बहुत ही अच्छा होता है। और खजूर लिया है मैंने आधा कप के करीब, एक कप भरकर मैंने लिया है चना भुना हुआ जो कि उसके छिलके हटा रखे हैं। और मैंने लिया है आधा कप अलसी के बीज, ये भी बहुत ताकतवर चीज़ है। और इधर मैंने लिया है पम्पकिन सीड्स। तो हमें ये सारा सामान लगेगा इनको बनाने में। 200 ग्राम के करीब मैंने लिया है मुरमुरा, जो कि बहुत लोग लाई के नाम से भी जाना बोलते हैं। और एक कप भरकर मैंने लिया है घी देसी। इसी इस घी में ही हमें सारे लड्डू तैयार करने होंगे। तो सबसे पहले हम बिना घी के फ्राई करेंगे अच्छे से, मतलब कि हल्का हल्का सा गरम करेंगे अपने मुरमुरों को, जो कि लाई भी जानते हैं बहुत लोग लाई के नाम से। इसको हल्का हल्का सा फ्राई करके और निकाल लेंगे। इसमें कुछ भी ना मैंने घी डाला है ना कुछ डाला है, खाली सादा ही है। और इसको अब हम निकाल लिया है मैंने अच्छे से। तो फिर अब हम डालेंगे टू टेबल स्पून के करीब घी। एक कढ़ाई मैंने गरम कर ली है, इसके अंदर घी डाल दिया है। अब डाल देंगे बादाम। इसको हल्का हल्का चलाते रहेंगे जब तक कि ये चटकने ना लगे। जैसे ही ये चटकने लगे तो हमें इनको निकालना है बाहर। ऐसे ही धीरे धीरे हम इनको चलाते रहेंगे। और ये हो गए हैं बिल्कुल तैयार। तो अब हम इनको निकाल लेंगे। इसी तरीके से ही हमें सारे बादाम निकाल लेने हैं। और ये बहुत ही ज़्यादा ताकतवर लड्डू हैं, इनको ज़रूर बनाएं एक बार आप घर में। और अब हम अलग से ले रहे हैं काजू, किशमिश, अखरोट, इन सबको भी हम उसी घी में ही फ्राई कर लेंगे। जो कि उसमें थोड़ा सा घी बचा है उसी में ही हम इनको फ्राई करेंगे और ज़्यादा घी नहीं लगेगा इसमें। ज़्यादा घी डालने से एक तो घी की बहुत ज़्यादा स्मेल आती है बहुत लोगों को, जो कि बहुत लोग नहीं पसंद करते हैं। दूसरा, हमें बहुत ही ज़्यादा हेल्दी लड्डू बनाने हैं तो इसलिए हम घी बहुत कम यूज़ करेंगे। तो इनको भी हम सारे ड्राई फ्रूट्स को हल्का फ्राई करके निकाल लेंगे। और सारी चीज़ों को हमें बिल्कुल लो टू मीडियम फ्लेम पे ही हल्का हल्का सा फ्राई करना है। हाई फ्लेम पे बिल्कुल भी ना रखें। कुछ भी चीज़ अगर हम फ्राई कर रहे हैं तो सबको हम हल्का हल्का से ही निकाल लें फ्राई करके। अब हम डाल रहे हैं खसखस। अब इन सारे सीड्स को भी हम अच्छे से फ्राई कर लेंगे। जितने भी हमने सीड्स लिए हैं, पम्पकिन सीड्स, अलसी अलसी के बीज, तिल और खसखस, इनको भी हम हल्का हल्का फ्राई करेंगे और निकाल लेंगे। इसी तरीके से ही धीरे धीरे फ्राई करते जाना है और निकालते जाना है। इनको ज़्यादा देर के लिए हमें छोड़ना नहीं होगा। तो अब हम दोबारा से टू टेबल स्पून के करीब घी लेंगे। मैं इसके अंदर डाल रही हूँ गोंद, बबूल का गोंद है ये, और ये बहुत ही ज़्यादा ताकतवर होता है। इसे हल्का हल्का चलाते रहेंगे, ये स्किन कलर से स्किन कलर से वाइट कलर में बदल जाएगा। धीरे धीरे ये पॉपकॉर्न की तरह फूलता जाएगा। जैसे ही ये फूल जाए इसे हमें निकाल लेना है। इसी त, इसी स्टेज पे ही हमें निकाल लेना है, ज़्यादा हमें इसको फ्राई नहीं करना है। अब इसके साथ में ही मैं ले रही हूँ फिर से टू टेबल स्पून के करीब ही घी, और इसके अंदर डालेंगे हम भुना हुआ चना, और इसको भी हम धीरे धीरे चलाते जाएंगे। जैसे ही ये फ्राई हो जाएगा ऐसे ही हम इसको भी निकाल लेंगे। इसको भी हम हल्का ही फ्राई करेंगे। लो टू मीडियम फ्लेम पे ही हमें सारी चीज़ों को फ्ले फ्राई करना है। मैं आपको बार-बार इसलिए बोल रही हूँ ताकि आप हाई फ्लेम करते ही सारी चीज़ें जल जाएंगी। तो अब हम दोबारा से टू टेबल स्पून के करीब घी लेंगे। इसके अंदर डाल देंगे सारा गोला जो कि है कोकोनट, मैंने अच्छे से कद्दूकस कर लिया था, और इसको भी हम, हम अच्छे से फ्राई कर लेंगे। इसको भी हम एक से दो मिनट तक ही फ्राई करेंगे, ज़्यादा देर तक हमें इसको फ्राई नहीं करना है। इसको भी हम निकाल लेंगे हल्का हल्का सा फ्राई करके। इसी तरीके से हम निकाल लेंगे। अब हम इसके अंदर डालेंगे टू टेबल स्पून के ही करीब घी देसी, और इसको गर्म होने के बाद गुड़ डाल देंगे। गुड़ जैसे ही थोड़ा सा गल जाए उसके साथ साथ आधा कप पानी डाल दिया है मैंने, और इसको अब हम चलाते रहेंगे और जब तक थोड़ा सा गाढ़ा ना हो जाए इसका बैटर, जब तक हमें इसे पकाना है। और जितने भी ड्राई फ्रूट्स हैं सारे मैं इनको ग्राइंड कर लूँगी। तो मैं फाइन नहीं ग्राइंड कर रही हूँ उनको, बिल्कुल दरदरा सा थोड़ा सा छोड़ूंगी। तो इस तरीके से ये हमारा जो जितने भी ड्राई फ्रूट्स हैं मैंने इसी तरीके से सारे ही ड्राई फ्रूट्स को मैंने दरदरा सा पीस लिया है। और गुड़ हमारा तैयार हो चुका है, मेल्ट हो गया है बिल्कुल बढ़िया करके। और इसके अंदर मैंने खजूर जो है थोड़े से पीस लिए हैं और ये भी इसके साथ साथ मैं डाल दूँगी।
इसी तरीके से ही हमें इनको मिक्स करते रहना है। जैसे ये मिक्स हो जाए वैसे ही हमें सारे ड्राई फ्रूट्स डाल देंगे। ये जितने भी ड्राई फ्रूट्स थे मैंने सारे पीस लिए हैं, अच्छे से दरदरा पीसे हैं मैंने, कोई से भी मोटे नहीं छोड़े हैं, ना ही बिल्कुल फाइन पीसे हैं। तो जितना भी घी बचा था अब इसके साथ साथ हमने ये भी डाल दिया है। इसको अब हम मिक्स करते रहेंगे। मिक्स करते गरम गरम में ही हमें इसको मिक्स करते रहना है। ये मिक्स हो चुका है। तो अब हम इनको निकालेंगे एक बड़े से थाली में। तो मैं इसमें निकाल रही हूँ और धीरे धीरे इनके अब हम बना लेंगे लड्डू। तो हमें गरम गरम में ही बनाने हैं, छोड़ना नहीं है, नहीं तो ये अच्छे से बन नहीं पाएंगे। तो बस इसी तरीके से हमारे सारे लड्डू तैयार हो जाएंगे धीरे धीरे। तो हमारे गोंद के लड्डू बिल्कुल रेडी हो चुके हैं। तो मैं आपको इसको तोड़ के भी दिखाऊंगी थोड़ा सा। तो कितना अच्छा एकदम तैयार हो चुका है हमारा लड्डू। एक बार ज़रूर ट्राई करें, बहुत ही ज़्यादा यम्मी है, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है। तो आज की रेसिपी मेरी आपको कैसी लगी ज़रूर बताएं। Bye bye.